नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा ये वीडियो लेकर के आई हूँ क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए। तो बेटा, आपका ग्यारह तारीख को सोशल साइंस का एग्ज़ाम होने वाला है, तो वो कैसा होगा, किस तरह का प्रैक्टिस पेपर बोर्ड ने आप लोगों के लिए डिसाइड किया है, वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं। तो बेटा, दो घंटे का पेपर आपको होगा, चालीस नंबर का पेपर आपका आएगा, आप लोगों को पता है किस तरह से आपका पेपर का डिज़ाइन होगा, आप लोगों को पता होगा। और दूसरा, अगर नहीं पता है तो ये वीडियो बच्चों आप लोगों के लिए ही है। तो ये जो प्रश्न पत्र आपका होने वाला है बेटा, ये पांच खंडों में डिवाइड होगा, खंड का, खा, गा, घा और डा। तो इसके अंदर तेरह प्रश्न हैं बेटा जो आपसे पूछे जाएंगे, और इसके अंदर आपको कोई विकल्प दिए जाएंगे कुछ कुछ प्रश्न के अंदर, ठीक है। और खंड का के जो एक से पाँच तक प्रश्न होंगे वो दो अंक वाले प्रश्न, यानी कि वो दो नंबर वाले प्रश्न होंगे, और चालीस नंबर से ज़्यादा मतलब आपको नहीं लिखना है, जो वर्ड लिमिट है वो चालीस नंबर रहेगी। खंड खा में बेटा छः से आठ तक प्रश्न है, तीन अंक वाले हैं, और अस्सी शब्दों में बेटा आपको उनका आंसर देना है। इसी तरह खंड का नौ से दस प्रश्न है, पाँच अंक वाले हैं, और एक सौ बीस शब्दों में बेटा आप उनका आंसर देंगे। खंड घा में ग्यारह और बारह दो प्रश्न है बेटा, और इसी तरह खंड डा जो है उसके अंदर सिर्फ एक ही प्रश्न है, प्रश्न संख्या तेरह, जो मानचित्र पर आधारित है और वो तीन अंक का है, ठीक है बेटा। तो ये था आपकी जनरल इंस्ट्रक्शन। देख लेते हैं आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, द्वितीय विश्व युद्ध के बीच वर्साय की संधि में ही बो दिए गए थे, टिप्पणी कीजिए। देख लेते हैं इसका आंसर। तो इसका आंसर है बेटा, प्रथम विश्व युद्ध में जर्मनी की पराजय के बाद वर्साय में हुई शांति संधि की शर्त जर्मनी के लिए काफ़ी अपमानजनक थी। इस संधि की वजह से जर्मनी को अपने सारे उपनिवेश, तकरीबन 10% आबादी, 13% भूभाग और 75% लौह भंडार और 26% कोयला भंडार मित्र राष्ट्रों के हवाले करना पड़ा था। इसके अतिरिक्त तो उस पर छः अरब पौंड का जुर्माना भी लगाया लगाया गया। इन संधि शर्तों ने हिटलर जैसे तानाशाहों को बढ़ने का मौका दे दिया। इससे हम ये कह सकते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के बीच वर्साय की संधि में ही बो दिए गए थे, ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है बेटा आप लोगों के लिए, भारत में गरीबी के प्रमुख कारणों की विवेचना कीजिए। तो जो आपको लगते हैं वो कारण आप दे सकते हैं। देखते हैं डीयूई ने क्या आंसर इसके लिए लिखा है। तो भारत में गरीबी के प्रमुख कारण हैं, नंबर एक जनसंख्या की अधिकता, दूसरा अशिक्षा, तीसरा व्यावसायिक शिक्षा का अभाव और चौथा औपनिवेशिक सरकार की नीतियाँ। क्वेश्चन नंबर तीन, तो बेटा क्वेश्चन नंबर तीन आप लोगों के लिए उन महत्वपूर्ण मानदंडों का वर्णन कीजिए जो किसी भी चुनाव को लोकतांत्रिक बनाते हैं। दो नंबर में ये प्रश्न है, इसी तरह चौथा प्रश्न भी आपका देख लेते हैं। उत्तर भारत में पूर्व की अपेक्षा पश्चिम में वर्षा कम क्यों होती है? ये नंबर भी आपका दो नंबर का आ, मतलब ये वाला क्वेश्चन भी आपका दो नंबर के क्वेश्चन आंसर्स के लिए है। तो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन और चार का सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर होगा लोकतांत्रिक चुनाव के मानदंड जो गवर्नमेंट ने डिसाइड किए हुए हैं वो है समान मताधिकार, दूसरा चुनाव में विकल्प उपलब्ध होता है, तीसरा नियमित अंतराल में चुनाव होते हैं मतलब एक समय के बाद होते हैं, और चौथा स्वतंत्र व निष्पक्ष चुनाव होते हैं। क्वेश्चन नंबर चार का आंसर दो नंबर का प्रश्न है ये, दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी पवनें क्रमशः पूर्व से पश्चिम की ओर बढ़ती हैं। इस क्रम में इन पवनों द्वारा लाई गई जलवाष्प की मात्रा घटती जाती है, अतः देश के उत्तरी भाग के पश्चिमी भागों में वर्षा पूर्वी इलाकों की अपेक्षा कम हो जाती है। तो ये हैं आपके क्वेश्चन नंबर तीन और चार का सॉल्यूशन। क्वेश्चन नंबर पाँच और छः। बेटा क्वेश्चन नंबर पाँच आपका जो है वो रूसी समाज किस प्रकार समाजीकृत हुआ ये देख लेते हैं। ये दो नंबर का आखिरी प्रश्न है आपका। छः नंबर का प्रश्न इसके बाद देखेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच का आंसर है, गृह युद्ध के दौरान भी बोल्शेविकों ने उद्योगों और बैंकों के राष्ट्रीयकरण को जारी रखा। नंबर एक पॉइंट पे आप लिख सकते हैं। सेकंड पॉइंट, केंद्रीकृत नियोजन की व्यवस्था को लागू किया गया। तीसरा, किसानों ने समय समय पर सामूहिक खेती को करना शुरू कर दिया था। तो बेटा ये पांच क्वेश्चन थे जो आपसे दो नंबर में पूछे गए थे। अब क्वेश्चन नंबर छः से शुरू करते हैं जो कि तीन नंबर वाले प्रश्न है। तो बेटा यहाँ से शुरू हो रहा है आपका सेक्शन बी यानी कि खंड खा। इसके अंदर आपको तीन प्रश्न करने हैं, तीन तीन नंबर के हैं। तो सभी प्रश्न को बेटा हम एक बार ना पढ़ लेंगे। तो छः जो प्रश्न है, छठा प्रश्न जो आपसे पूछा गया है वो है नाज़ी समाज में महिलाओं की भूमिका की व्याख्या कीजिए। इसी के साथ ही साथ अगर आप ये नहीं लिख सकते हैं तो नीचे आपको ऑप्शन दिया गया है कि नाज़ी शासनकाल के दौरान जनसंहार में मुख्य निशानों पर कौन थे। ठीक है बेटा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन जो तीन नंबर के प्रश्न में है वो है भारत की प्रधानमंत्री की शक्तियों और कार्यों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर एट, भारत में निर्धनता रेखा का आकलन कैसे किया जाए इसका वर्णन कीजिए। तो इन तीनों प्रश्न के आंसर देख लेते हैं पहले। बेटे ये है क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर कि लड़कियों का फ़र्ज़ एक अच्छी माँ बनना और शुद्ध आर्य रक्त वाले बच्चों को जन्म देना था। नस्ल की शुद्धता बनाए रखने, यहूदियों से दूर रहने, घर संभालने और बच्चों को नाज़ी मूल्य मान्यताओं की शिक्षा देने का दायित्व भी उन्हीं महिलाओं को सौंपा गया था। थर्ड, उन्हें समझाया जाता था कि औरत मर्द के लिए समान अधिकारों का संघर्ष गलत है, यानी कि स्त्री पुरुष बराबर नहीं है, उसके लिए संघर्ष भी मत करो। या समा ये अगर आपके अंदर धारणा है तो ये समाज को नष्ट कर देगा। इसके अलावा भी बेटा अगर आपको कोई पॉइंट याद है तो वो आप इसके अंदर लिख सकते हैं। जो इसके विकल्प में क्वेश्चन था उसके आंसर के पॉइंट्स में आप लिख सकते हैं यहूदी, जर्मन में रहने वाले जिप्सी व अश्वेत, इनको थोड़ा थोड़ा आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। थर्ड है शारीरिक या मानसिक रूप से अयोग्य व्यक्ति।
क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है, सरकार के प्रमुख होने के नाते कैबिनेट की बैठकों की अध्यक्षता करना। सेकंड, विभिन्न विभागों के कार्यों का समन्वय करना। और थर्ड, विभिन्न मंत्रियों को काम का वितरण एवं पुनर्वितरण करना, ये बहुत ज़्यादा आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर एट का सॉल्यूशन देख लेते हैं। तीन तीन नंबर वाले प्रश्न बेटा, इनको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके आपको लिखना पड़ेगा, सिर्फ इस तरह से पॉइंट लिख करके काम नहीं चलेगा। क्वेश्चन नंबर एट है, भारत में निर्धनता रेखा का आंकलन सामान्यतः हर पाँच वर्ष पर प्रतिदर्श सर्वेक्षण के माध्यम से किया जाता है। यह सर्वेक्षण राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन यानी कि एन एस एस ओ द्वारा करवाए जाते हैं। सेकंड, भारत में निर्धनता रेखा के आकलन के लिए कुछ और मान्यताएँ जो दी गई हैं वो है कैलोरी के आधार पर, यानी कि ग्रामीण क्षेत्रों में चौबीस सौ कैलोरी अगर प्रति व्यक्ति पर डे लेता है तो वो गरीबी रेखा से गरीबी रेखा के नीचे नहीं आता। अगर वो 2400 कैलोरी से कम लेता है तो गरीबी रेखा में काउंट होता है। और नगरीय क्षेत्रों में यही कैलोरी 2100 कैलोरी प्रति व्यक्ति है, ठीक है। दूसरा, प्रति व्यक्ति मौद्रिक व्यय मतलब खर्चा करने पर 2011-12 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में अगर प्रति माह आठ सौ सोलह रुपये प्रति व्यक्ति खर्च होता है और नगरीय क्षेत्रों में एक हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति होता है तो मतलब वो गरीबी रेखा से बच जाता है। इससे कम है तो वो गरीब है। खंड गा के सभी प्रश्नों को देख लेते हैं। खंड गा में बेटा आपसे पूछा गया है कि लोकसभा को संसद का लोअर हाउस कहा जाता है, लेकिन यह राज्यसभा अर्थात अपर हाउस से अधिक शक्तिशाली है और कैसे? तो बेटा पाँच नंबर में ये प्रश्न है जिसका आंसर आपको यहाँ पर देना है। और अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है तो इसके साथ विकल्प आपको दिया गया है कि आपके विचार में भारतीय न्यायपालिका स्वतंत्र क्यों है, इसका कारण आप बताएँगे। क्वेश्चन नंबर दस, भारत में निर्धनता में अंतर राज्य असमानताओं का एक विवरण प्रस्तुत कीजिए। अगर आप ये क्वेश्चन नहीं देना चाहते हैं तो इसके साथ एक और विकल्प आपको दिया गया है कि भारत में 1973 से निर्धनता की प्रतिवृत्तियों, प्रवृत्तियों, सॉरी, भारत में 1973 से निर्धनता की प्रवृत्तियों की चर्चा आपको यहाँ पर करनी है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन का आंसर देख लेते हैं। बेटा ये पाँच नंबर का प्रश्न है आपका, खंड गा, क्वेश्चन नंबर नाइन। इसके अंदर हम लिखेंगे दोनों सदनों के बीच मतभेद की स्थिति में अंतिम फैसला दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में किया जाता है। सदस्यों की संख्या अधिक होने की स्थिति में लोकसभा के विचार को प्राथमिकता मिलने की संभावना बनी रहती है। सेकंड, पैसों के मामले में लोकसभा का जो अधिकार है वो अधिक होता है। राज्यसभा इससे संबंधित कानून को खारिज नहीं कर सकती और उसे पारित करने में अधिक से अधिक चौदह दिन ही डिले कर सकती है, उसके बाद उसे वो पारित करना पड़ेगा। थर्ड, राज्यसभा धन विधेयक के संबंध में संशोधन का सुझाव दे सकती है, परंतु ये लोकसभा का अधिकार है कि वो इन सुझावों को माने या फिर ना माने। चौथा, लोकसभा मंत्रिपरिषद को नियंत्रित करती है। सिर्फ वही व्यक्ति प्रधानमंत्री बन सकता है जिसे लोकसभा में बहुमत हासिल हो। ठीक है बेटा, अगर आपका इसका फर्स्ट ऑप्शन नहीं करना चाहते तो जो सेकंड विकल्प, सेकंड ऑप्शन आपको दिया गया है उसका आंसर है कि एक बार किसी व्यक्ति को सर्वोच्च न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने के बाद उसे संसद से अलग-अलग सदनों के दो तिहाई बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित करवा कर ही हटाया जा सकता है, उससे पहले नहीं हटाया जा सकता। सेकंड, अगर न्यायपालिका को लगता है कि विधायिका द्वारा कोई कानून संविधान के खिलाफ है तो वो ऐसे कानून को अमान्य कर सकती है। तीसरा, इसी तरह जब उसके सामने किसी कानून या कार्यपालिका की कार्यवाही को चुनौती मिलती है तो वे उसकी संवैधानिक वैधता तय करते हैं। चौथा, अदालतें सरकार को निर्णय करने की शक्ति के दुरुपयोग से रोकने के लिए हस्तक्षेप करती हैं। पांचवा, वे सरकारी अधिकारियों को भ्रष्ट आचरण करने से भी रोकती हैं। ठीक है बेटा, क्वेश्चन नंबर टेन में आप लिख सकते हैं कि प्रत्येक राज्य में निर्धन लोगों का अनुपात एक समान नहीं होता। सबसे पहली बात। सेकंड, वर्ष 2011-12 में भारत में निर्धनता का जो अनुपात था वो 22 प्रतिशत था। बिहार और उड़ीसा क्रमशः 33.7 और 32.6, यानी कि बिहार में 33.7 और उड़ीसा में 32.6 प्रतिशत निर्धनता औसत के साथ दो सर्वाधिक निर्धन राज्य बने हुए थे। ठीक है, 2011-12 के अकॉर्डिंग। चौथा, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश में ग्रामीण निर्धनता के साथ साथ नगरीय निर्धनता भी अधिक है। कौन कौन सी जगह? उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश और उड़ीसा। पांचवा, पंजाब और हरियाणा जैसे उच्च कृषि वृद्धि दर से निर्धनता कम करने में पारंपरिक रूप से सफल रहे हैं। यानी कि कौन निर्धनता दर से बाहर आ गया? पंजाब और हरियाणा। इसके साथ जो विकल्प में क्वेश्चन दिया गया था उसका आंसर देख लेते हैं। भारत में निर्धनता अनुपात उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में पैंतालीस प्रतिशत थी, जो कि दो हज़ार चार पाँच में सैंतीस पॉइंट दो प्रतिशत तक रह गई और उसके बाद दो हज़ार ग्यारह बारह में निर्धनता रेखा के नीचे निर्धनता अनुपात बाईस प्रतिशत तक आ गया। यदि यही प्रवृत्ति रही तो अगले कुछ वर्षों में निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों की संख्या बीस प्रतिशत से भी नीचे आ जाएगी। पॉइंट फोर, यद्यपि निर्धनता रेखा से नीचे रहने वाले लोगों का प्रतिशत पूर्व के दशकों में नाइनटी, nineteen seventy three ninety three में गिरा है। निर्धनता, निर्धन लोगों की संख्या वर्ष 2004-5 में 407 मिलियन से गिर करके 270 मिलियन और वर्ष 2011-12 में 2.2 परसेंट की गिरावट के साथ 2004-5 से 2011-12 के बीच में आई। मतलब कितनी गिरावट है इन दोनों के बीच में? लगभग 2.2 प्रतिशत।
देख लेते हैं बेटा ऑप्शन घा। तो ये समराइज्ड क्वेश्चन है बेटा, यहाँ पर आपको कुछ अनुच्छेद दिए गए हैं, उस, उस अनुच्छेद के आधार पर आपको अपने क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। ठीक है बेटा, तो ये अनुच्छेद बेटा आपकी स्क्रीन पर है, आप इसको अच्छे से रीड कर लेंगे। ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर भी इसको अच्छे से रीड कर सकते हैं। इस अनुच्छेद को पढ़ने के बाद फिर आपको इस अनुच्छेद के साथ कुछ प्रश्न दिए गए हैं, जैसे कि उदारवादी लोकतंत्रवादियों से किस प्रकार भिन्न थे। ठीक है, सेकंड, रेडिकल समूह के राजनीतिक विचार क्या थे, और तीन, रूढ़िवादी किस प्रकार रेडिकल समूह और उदारवादियों के खिलाफ थे। तो बेटा इस तरह से आपको ये पूरा अनुच्छेद को पढ़ना है और इन प्रश्न के उत्तर देने हैं, जिसमें पहला दूसरा प्रश्न एक एक नंबर के लिए है और प्रश्न नंबर तीन दो नंबर के लिए है। तो सबसे पहले इसी का सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो सबसे पहला, उदारवादी समूह लोकतंत्रवादी नहीं था। ठीक है, ये लोग सार्वभौमिक वयस्क मत, मताधिकार यानी कि सभी नागरिकों को वोट देने के अधिकार के पक्ष में ही नहीं थे। उनका मानना था कि वोट का अधिकार केवल संपत्तिधारियों को ही मिलना चाहिए। सेकंड जो है, रेडिकल समूह के लोग ऐसी सरकार के पक्ष में थे जो देश की आबादी के बहुमत के समर्थन के पर आधारित हो। इनमें से बहुत सारे लोग महिला मताधिकार आंदोलन के भी समर्थक थे। उदारवादियों के विपरीत ये लोग बड़े जमींदारों और संपन्न उद्योगपतियों को प्राप्त किसी भी तरह के विशेष अधिकार के खिलाफ थे। ठीक है, इनका मानना था कि सबको समान अधिकार मिलने चाहिए। क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर, जो कि दो नंबर के लिए आपसे लिए प्रश्न है यहाँ पर, रूढ़िवादी तबका रेडिकल और उदारवादी दोनों के खिलाफ था। रूढ़िवादी तबका रेडिकल और उदारवादी दोनों के खिलाफ था, मगर फ्रांसीसी क्रांति के बाद तो रूढ़िवादी भी बदलाव की ज़रूरत को स्वीकार करने लगे थे। पुराने समय में यानी कि अठारहवीं शताब्दी में रूढ़िवादी आमतौर पर परिवर्तन के विचारों, एक मिनट बेटा, हाँ, परिवर्तन के विचारों का विरोध करते थे, लेकिन 19वीं शताब्दी तक आते आते वे भी मानने लगे कि कुछ परिवर्तन आवश्यक हो गया है, परंतु वे चाहते थे कि अतिथि का, अतीत का सम्मान किया जाए, अर्थात अतीत को पूरी तरह से ठुकराया ना जाए और बदलाव भी हो लेकिन धीमी गति से हो। इसी तरह से बेटा क्वेश्चन नंबर बारह भी आपसे एक अनुच्छेद वाला ही प्रश्न है, जिसके अंदर आपको ये अनुच्छेद को पढ़ना है। मानसूनी वन पर आधारित ये अनुच्छेद है और इस पर कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं जिसके आंसर आपको देने हैं। ठीक है, तो ये आप अनुच्छेद को अच्छे से स्क्रीनशॉट लेकर के रीड कर लेंगे। और उसके बाद अनुच्छेद पर आपका पहला प्रश्न है कि उपरोक्त अनुच्छेद में से किस प्रकार की वनस्पति की चर्चा की गई है और ये जो वन क्षेत्र है वो कौन से क्षेत्रों में पाए जाते हैं। दो नंबर के लिए जो प्रश्न आपसे पूछा गया है वो है आर्द्र एवं शुष्क पर्णपाती वनों के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। तो बेटा इसका आंसर देख लेते हैं।
तो बेटा क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर है फर्स्ट, जो कि एक नंबर के लिए है, आंसर है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। और सेकंड, जहाँ आपको अर्ध पर्णपाती वन बताना है कहाँ पाए जाते हैं, तो देश के पूर्वी भागों में, यानी कि उत्तर पूर्वी राज्य, हिमालय के गिरिपथ प्रदेश, झारखंड, पश्चिम उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और पश्चिमी घाटों के पूर्वी ढालों पर। और शुष्क पर्णपाती वन बेटा ये कहाँ पाए जाते हैं, तो ऐसे क्षेत्रों में प्रायद्वीपीय पठार के ऐसे वर्षा वाले क्षेत्र में, जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार के मैदान। अब आपको अर्ध पर्णपाती वन और शुष्क पर्णपाती वन के बीच डिफरेंस करना है, तो अर्ध पर्णपाती वन यानी जहाँ की 100 सेंटीमीटर से लेकर के 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, और शुष्क जहाँ पर 70 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर के बीच बारिश होती है। सेकंड, सागौन, अर्ध पर्णपाती वन के जो पेड़ हैं वो कौन-कौन से हैं, तो सागौन जो है वो अर्ध पर्णपाती वन का प्रमुख पेड़ है। इसके अलावा बांस, साल, शीशम, चंदन, खैर, कुसुम, अर्जुन, सहतूत, ठीक है, ये हैं अर्ध पर्णपाती वन के। और इसके अलावा साल, पीपल, नीम के वृक्ष, ये जो है ये शुष्क पर्णपाती वन में उगते हैं। ठीक है बेटा, अब देखते हैं आपका लास्ट डा वाला प्रश्न जो कि आपका मानचित्र पर आधारित है। तो ये है बेटा आपका लास्ट सेक्शन ई यानी कि खंड डा पर आधारित प्रश्न, जिसके अंदर आपको मानचित्र पर क्या दिखाना है, एक मित्र राष्ट्र है। ठीक है, इसके अलावा ये आप लोगों का मानचित्र है जो आपको दिया गया है, और इसके अलावा आपको इसके अंदर दिखाना है वुलर झील, सांबर झील और पुलिकट झील को। तो बेटा देख लेते हैं इसका आंसर। तो बेटा ये है आपका पहला मैप जिसके अंदर आपको दिखाना था मित्र राष्ट्र, तो संयुक्त राष्ट्र अमेरिका को आपने दिखा दिया यहाँ पर, ठीक है। और सेकंड में जिसके अंदर आपको सांबर झील, पुलिकट झील और ये सारी चीज़ें दिखानी थी, तो वुलर झील हो गया आपका, सांबर झील हो गया दूसरे मैप में, और इसके अलावा पुलिकट झील हो गया। ठीक बेटा, तो ये तीनों चीज़ें आपको इस मैप में दिखानी थी। तो बेटा ये था आपका एक मॉडल टेस्ट पेपर, यानी कि सैम्पल पेपर भी आप इसको कह सकते हैं, क्लास नाइन्थ का एसएसटी सब्जेक्ट के लिए। आशा करती हूँ दोस्तों एग्ज़ाम से पहले ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ये वीडियो भी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें।